ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। आज का वीडियो बहुत ही खास होने वाला है क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट डिस्कशन हम करने वाले हैं एसएसडी टोकन यानी offline tickets के बारे में। offline Counters के टाइम बदले हैं, साथ ही जुलाई और अगस्त महीने के 300 रुपीस के SED दर्शन tickets आप ऑनलाइन में कहां पर बुक कर सकते हैं उसके बारे में भी जानेंगे, तो अंत तक बने रहें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। एक बहुत ही important news offline ticket counters के बारे में आ रही है। बताया जा रहा है कि कुछ दिनों से रश ज्यादा होने की वजह से काउंटर्स जो 3 से 4 बजे सुबह में खुलते थे अब वो 12 बजे से ही खुल रहे हैं और लगभग सुबह 4 बजे तक tickets खत्म भी हो जा रहे हैं। इसका कारण बताया जा रहा है हैवी रश, जिसकी वजह से लोग रात 12 बजे से ही offline Counters के पास में लाइन में लग रहे हैं, जिसकी वजह से काउंटर्स को जल्दी खोलना पड़ रहा है और tickets को देना पड़ रहा है। तो जो लोग अभी बिना ऑनलाइन टिकट के tirupati जा रहे हैं उन्हें इस बात का खास ख्याल रखना है। 3 Counters में जहां पर offline tickets मिलते हैं tirupati में, सबसे पहला विष्णु निवासम जो tirupati रेलवे स्टेशन के एकदम सामने है, दूसरा श्रीनिवासम कॉम्प्लेक्स जो tirupati बस स्टैंड के ऑपोजिट है और तीसरा भूदेवी कॉम्प्लेक्स जो अलिपिरी बस स्टैंड के पास में है। इन तीनों काउंटर्स में offline tickets जल्दी मिल रहे हैं। तो जैसे ही आप tirupati पहुंचते हैं आप पहले ही offline Counters के टाइमिंग के बारे में एक बार जरूर पूछ लीजिएगा, क्योंकि ये पूरी तरह से अब रश पर डिपेंड हो गई है। जिन भक्तों को नहीं पता उन्हें बता दें कि offline tickets फ्री tickets है, आधार कार्ड मैंडेटरी है, एक पर्सन को एक ही टिकट मिलता है, सभी को लाइन में लगना पड़ता है। सीनियर सिटीजन, फिजिकली चैलेंज्ड और मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के लिए अलग से कोई लाइन नहीं है। अगर आपने ऑनलाइन में बुकिंग नहीं की है तो offline में आपको SED ticket के सिवा और कोई tickets उपलब्ध नहीं है। ये first come first serve basis पे काम करता है। जितनी जल्दी आप काउंटर्स तक पहुंचते हैं उतनी संभावना बढ़ जाती है आपको tickets मिलने की। इसके साथ साथ जुलाई और अगस्त महीने में जिन भी भक्तों का ऑनलाइन में टिकट बुक नहीं हुआ है ttd के ऑफिशियल बुकिंग वेबसाइट में, वे अब APSRTC जो कि गवर्नमेंट बसेस का एक साइट है आंध्र प्रदेश का, उस साइट में आप जाकर APSRTC के बसेस यानी बस टिकट को लेकर आप 300 रुपीस के दर्शन टिकट को भी बुक कर सकते हैं। कुछ कोटा APSRTC वालों को और TSRTC यानी तेलंगाना स्टेट जो आरटीसी बसेस हैं उनके लिए संस्थान रखता है, तो इस वजह से आपको APSRTC और TSRTC में tickets को अलग से रिलीज किया जाता है, लेकिन ये tickets को आप सिर्फ बस टिकट बुक करते समय ही ले सकते हैं। यानी सबसे पहले आपको बस टिकट को बुक करना पड़ेगा। आपके नजदीकी कोई भी सिटी हो उस सिटी से आपको tirumala या tirupati के लिए बुकिंग करानी है। उसके बाद आपको 320 रुपीस का, यहाँ पर 20 रुपीस एक्स्ट्रा होता है, 320 रुपीस का एक दर्शन टिकट भी मिलता है। तो एक बस टिकट के लिए आपको एक दर्शन टिकट बुक करने का मौका मिलता है। बस टिकट का चार्ज अलग होता है, वो डिपेंड करता है कि कौन सा बस आप बुक कर रहे हैं, एसी या नॉन एसी। और उसके बाद SED टिकट आप उस बस टिकट के साथ 300 रुपीज का फिर अलग से आपको पे करना पड़ता है, यानी 320 रुपीज यहाँ पर APSRTC वाले जुलाई एंड अगस्त महीने के लिए रिलीज कर चुके हैं। तो एक बार आप उनके online booking website में जाकर चेक कर सकते हैं। उनका एक टोल फ्री नंबर भी है जहां पर आप कॉल करके जो भी आपका कंफ्यूजन है उसे आप क्लियर कर सकते हैं। APSRTC के ऊपर online बुकिंग के ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि किस तरह से आप बस टिकट के साथ साथ दर्शन टिकट को बुक कर सकते हैं। यहाँ पे ध्यान दें, आपको जो भी बुकिंग आपने कराई है जिस भी बस में, वहां आपको ट्रैवल करने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन जो भी आपका SED टिकट यानी 300 रुपीज़ का स्लॉट है, उस स्लॉट टाइम तक आपको भगवान के दर्शन के लिए जाना होता है। फिर भी बीच-बीच में कुछ रूल्स बदलते हैं, तो आप अपनी तरफ से कंफर्मेशन कर ले कि आपको ट्रैवल करना ज़रूरी है या नहीं, या बिना ट्रैवल किए ही आप सिर्फ बस टिकट बुक करके SED टिकट बुक करके दर्शन के लिए जा सकते हैं। यहाँ ध्यान दें, प्रिंट आउट को लेके जाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, चाहे आप ट्रैवल करें या ना करें। आपके बस टिकट के साथ साथ दर्शन टिकट का भी प्रिंट आउट आपको कैरी करना है, साथ ही आपके आधार कार्ड को भी कैरी करना है। जो भी अदर डिटेल्स हैं आप टोल फ्री नंबर पर कांटेक्ट करके पूछ सकते हैं। तो जुलाई और अगस्त महीने के लिए जिन भी भक्तों के लिए online SED ticket book नहीं हो पाई है, उनके लिए ये एक अच्छा मौका है online टिकट बुक करके भगवान के दर्शन करने के लिए। आशा करती हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। यहाँ पे एक और इन्फॉर्मेशन मैं बताना भूल गई कि श्रीवारी मेट्टू मार्गम में स्टार्टिंग पॉइंट में सुबह छः बजे offline tickets मिलते थे, लेकिन अभी लगभग चार बजे सुबह से ही दर्शन टिकट मिल रहे हैं offline के। श्रीवारी मेट्टू मार्गम स्टेशन से लगभग 40 मिनट्स की डिस्टेंस पे है, तो जब तक आप जाते हैं tickets ख़त्म हो सकते हैं। इसीलिए अगर आप offline टिकट लेना ही चाहते हैं तो विष्णु निवासम में, भूदेवी कॉम्प्लेक्स में या श्रीनिवासम कॉम्प्लेक्स में लेकर आप चल के जाना चाहते हैं तो चल के जाएं, ये बेटर ऑप्शन रहेगा। पहले ही अगर आप श्रीवारी मेट्टू मार्गम में बिना किसी भी टिकट के चले जाते हैं तो आपको परेशानी हो सकती है। आशा करती हूँ ये सारे इन्फॉर्मेशन आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।